नमस्कार में है अनुषका बिहारी नियूस में आपका स्वागत है नवरातरी के पवित्र नौ दिनों में से पहले दिन की पूजा के बाद दूसरे दिन की पूजा होती है कलश इस्थापना के साथ ही बारी बारी से इन नव दुर्गाओं की पूजा को वरत, संकल्प, पाठ आदि करके किया जाता है माता के सभी नौ रूपों का अपना अलग-अलग महत्व होता है इसलिए इन स्वरूपों के पीछे की कहानी और इनका आश्रवात पाने के लिए इन देवियों को पूजने के तरीके भी अलग-अलग है प्रतम दिन माता श्यल पुतरी की पूजा करने के बाद दूसरे दिन मा ब्रहमचारिनी का दिन होता है मादुरुगा का दूसरा रूप माता ब्रह्मचारीनी की पूजा कलस स्थापित होने के दूसरे दिन ही होती है इनकी पूजा को विधे विधान से करने से जीवन में तप, त्याग, वैराग्य, सदाचार, सैयम की वृत्धी होती है ऐसे में हम इस वीडियो में आपको माब्रमचारीनी का स्वरूप, उनके अवतार की कहानी और उनकी पूजा करने की विधी बताएंगे साथ ही आपको वह पवित्र मंत्र बताएंगे जिसका जाब करने से माब्रमचारीनी का आश्रवाद अपने भक्तों पर बना रहता है तपस्या और चारेनी का अर्थ होता है आचरन करने वाली इस तरह से ब्रम चारेनी का मतलब हुआ तब का आचरन करने वाली मा मा ब्रहमचारी नहीं अपने दाहिनी हाथ में जप की माला थामे हुए है और बाई हाथ में कमंडल को थामे है मा खरी मुद्रा में है और तन पर श्वेत वस्तर धारन की हुई करन्या की रूप में है ऐसा कहा जाता है कि मा ब्रह्मचारी ने बगवान शिव को अपने पती के रूप में प्राप्त करने के लिए हजारों सालों तक बेल पत्र और फिर निर्जन और निरहार रहकर तपस्या की थी जिसके कारण से उन्हें ब्रह्मचारी ने कहा गया दुर्गा का यह स्वरूप ज्यान और निगम आगम तंत्र मंत्र आदी से सयुक्त है यह अपनी भक्तों को अपनी सरवग्य संपन विद्या देकर विजई बनाती है मा ब्रहमचारीनी का रूप बहुत ही सादा और तेज से भरा है अने देवियों के अपेक्षा इन्हें अतिस्वों में और क्रोध रहित माना जाता है तब के देवी मा ब्रहमचारीनी की पूजा का बेहद खाश मात्व है इसलिए इसे नियम पुर्वक नवरात्र के दूसरे दिन करना चाहिए नवरात्री के दूसरे दिन सुबह सुबह इसनान करके सफेद या फिर पीला वस्तर पहन ले और मा दुरगा की उपासना करे मा को सबसे पहले पंजामरित से इसनान कराए और इसके बाद रोली, अक्षत, चंदर, मिश्री, लौंग, इलाइची, आधी को अड़पित करे माता ब्रहमचारीनी का पसंदिदा फूल, अरहुल और कमल में से कोई एक की माला अगर संभव हो तो आप जरूर चरहे इसके बाद भोग के रूप में दूद से बने व्यंजन चरहे इसके बाद घी वकपूर से दिये लेकर देवी मा की आरती उतारे इसके बाद दुर्गा चालिसा, दुर्गा मंत्र और दुर्गा सब्त शती का पाठ करे इस दौरान साफ मन से माता की पूजा करने वाले भक्तों की सभी मनुकामनाई को मा पूड़ा करती है पूजा के दौरान मा ब्रह्मचारिनी को समर्पित यह पवित्र मंत्र जरूर बोले जो की इस तरह है माता की दूसरे स्वरूप की पूजा करने से सभी काम पूरे होते हैं रुकावटे दूर हो जाती है और विजय की प्राप्ती होती है इसके अलावा हर तरह की परिशानिया भी खत्म हो जाती है देवी ब्रह्मचारनी की पूजा करने से तप, त्याग, वैराग्य, सदाचार, सैयम की व्रिद्धी होती है यह स्वरूप भक्तों और सिद्धों को अनंतफल देने वाला है माता की पूजा करने वाला जीवन के कठेन संघर्षों में भी अपनी कर्तव या पत से विचलित नहीं होता है इस दिन साधक कुंडलीनी शक्ती को जगरित करने के लिए भी साधना करते हैं जिससे उनका जीवन सफलो सके और अपने सामने आने वाले किसी भी प्रकार की बाधा का सामना आसानी से कर सके तो आप भी आज के दिन सच्छे मन से माप ब्रह्मचारीनी का आवान करें और संसार की सुख के कामना करें तो आज के इस वीडियो में इतना ही तब तक के लिए मुझे दीजे इजाज़त नमस्कार